नमस्कार, मैं हूं विजया और आप देख रहे हैं FilmiBeat. Bollywood superstar Shahrukh Khan Zero को लेकर काफी चर्चाओं में है। शाहरुख की जीरो फिल्म मच अवेटेड है, जिसे लेकर फैंस बहुत एक्साइटेड हैं। इसमें शाहरुख बिल्कुल अलग अवतार में नजर आ रहे हैं। शाहरुख Anand L Rai द्वारा निर्देशित फिल्म जीरो में एक बौने के किरदार में नजर आ रहे हैं। इस फिल्म के लिए उन्होंने बहुत मेहनत की है और ये शाहरुख की बहुत टफ फिल्म मानी जा रही है। इस फिल्म को लेकर दर्शक भी बहुत एक्साइटेड हैं। जाहिर सी बात है, शाहरुख को लोग इस अवतार में देखेंगे जैसा उन्होंने पहले कभी नहीं देखा है। शाहरुख के teaser को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। इसमें Shahrukh Khan के साथ सलमान खान भी नजर आए थे। फिल्म का बेसब्री से सभी इंतजार कर रहे हैं। लेकिन आइए आपको बताते हैं कि शाहरुख से पहले और भी कई दूसरे एक्टर फिल्मों में इस तरह का रोल निभा चुके हैं। आपको बता रहे हैं कि कौन-कौन से एक्टर बड़े पर्दे पर बौने बनकर आ चुके हैं और काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिल चुका है उन्हें। अप्पू राजा फिल्मों में अलग-अलग तरह के किरदार निभाने के लिए अपनी पहचान बनाने वाले एक्टर Kamal Haasan बौने के रोल में नजर आ चुके हैं। उन्नीस सौ नवासी में बनी फिल्म अप्पू राजा में Kamal Haasan ने दो भाइयों का किरदार निभाया था, जिसमें से एक अप्पू बौना था। बेहद सफल इस तमिल फिल्म को हिंदी में डब करके उत्तर भारत में रिलीज किया गया और दर्शकों ने इसे काफी पसंद किया। अनुपम खेर साल 2007 में रिलीज हुई फिल्म जाने मन में अनुपम खेर बौने के किरदार में नजर आ चुके हैं। हालांकि फिल्म में अनुपम का ज्यादा बड़ा रोल नहीं था, लेकिन पहली बार इस तरह के किसी किरदार में वो नजर आए थे। फिल्म तो कुछ खास नहीं चली, लेकिन इस फिल्म में अनुपम खेर को पसंद किया गया उनके इस अवतार के लिए। Johnny लीवर साल 2001 में आई आशिक में Johnny लीवर भी बौने के किरदार में नजर आ चुके हैं। इस फिल्म में उनके इस बौने किरदार को काफी पसंद किया गया। फिल्म में मुख्य भूमिका में थे करिश्मा कपूर और बॉबी देओल। तो ये हैं वो एक्टर्स जो इन फिल्मों में बौने बनकर किरदार में जान डालते नजर आए और इन फिल्मों में इनका ये अवतार लोगों को काफी पसंद आया। अब देखना दिलचस्प होगा कि शाहरुख बौने के किरदार में क्या कमाल दिखा पाते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।